गुड मॉर्निंग एवरीवन, ये वीडियो होने वाले इस साल रॉयल रंबल के बारे में और ये इस वीडियो में मैं बात करूंगा मेरा top five wrestlers who can win this year's Royal Rumble. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पहली जो सुपरस्टार मुझे लगता है मैंने टॉप फाइव पे रखा है वो है the beast incarnate Brock Lesnar. तो काफ़ी टाइम हो गया है ब्रॉक लेसनर यहाँ पर रेसलिंग पे भी नहीं है, किसी और प्रमोशन भी पे नहीं है और शायद उनका रिटर्न हो सकता है रॉयल रंबल में एज अ सरप्राइज एंट्री। और अगर ब्रॉक लेसनर इस ईयर के रॉयल रंबल जीतते हैं तो और अगर वो चूज़ करते हैं यहाँ पे ड्रू मैकिंटायर को, तो उनको अपना रिवेंज लेने का भी मौका मिलेगा या फिर वो जा सकते हैं सीधा रोमन रेंस के अपोनेंट के लिए, क्योंकि वहाँ पे है पॉल हेमन। तो दोनों ही जगह अगर आप जाते हैं ब्रॉक लेसनर अगर रॉयल रंबल जीत के, तो एक बढ़िया सा स्टोरी लाइन और प्रोड्यूस कर सकते हैं। और मैं काफ़ी एक्साइटेड और मैं पर्सनली खुद चाहता हूँ कि ब्रॉक लेसनर एटलीस्ट आए इस ईयर की रॉयल रंबल में एज ए सरप्राइज एंट्री। तो let's see Brock Lesnar आते हैं कि नहीं और जीतते हैं कि नहीं। नेक्स्ट सुपरस्टार जो मैंने नंबर फोर के लिए रखा है वो है Keith Lee. It's been a long time Keith Lee का कुछ अच्छी तरह से पुश नहीं मिला, या फिर उनको एक दो बार जब बड़े मैचेस मिल रहे हैं जैसे रैंडी ऑर्टन हो गया या फिर ड्रू मैकिंटायर, तो मैच जीत भी रहे लेकिन उनको मोमेंटम नहीं मिल रहा है। ये पे क्रिएटिव से भी टीम से भी यहाँ पे गलती हो रही है कीथ ली को लेके कि कैसे पुश किया जाए कीथ ली को। विंस मैकमैहन चाहते हैं कीथ ली को एक बिग पुश देना, लेकिन कैसे दे वो मुझे भी लगता है कि क्रिएटिव टीम की भी थोड़ी यहाँ पर गलती है कि वो ठीक तरह से पुश नहीं कर पा रही है। क्योंकि लास्ट ईयर आप अगर देखें रॉयल रंबल में तो फिर Brock Lesnar and Keith Lee की जो स्टेयर डाउन हुए थे तो कीथ ली के ऊपर बहुत अटेंशन मिली थी और उस वहाँ पे रॉयल रंबल में जिस तरह से कीथ ली की परफॉर्मेंस थी तो कीथ ली को यहाँ पर बहुत यहाँ पर हाई होप्स के साथ यहाँ पर फैंस ने सोचा था कि नेक्स्ट ईयर कीथ ली एक बड़ा मिनिमम यहाँ पर चैंपियनशिप जीत सकती है यूनाइटेड या कुछ भी। लेकिन इस ईयर में आप देख सकते हैं कीथ ली यहाँ पर रैंडी ऑर्टन का क्लीन हरा है, फिर ड्रू मैकिंटायर के खिलाफ भी उनको डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियनशिप के लिए मौका मिला, लेकिन कोई उतना हाई नहीं है कीथ ली को लेके, ठीक तरह से पुश नहीं मिल रहा है। तो हो सकता है इस ईयर में यहाँ पर कीथ ली जीतते हुए दिखाई दिया हमें रॉयल रंबल। और अगर हम बात करें बेटिंग ऑड्स की लेकर, तो यहाँ पर बेटिंग ऑड्स में कीथ ली अभी नंबर दो पर है। थोड़ी दिनों पहले नंबर एक पर ही थे कीथ ली, लेकिन विंस मैकमैहन ने जब से उनको ट्रेनिंग के लिए भेजा था थोड़ी दिनों के लिए, उसके बाद से नंबर दो पर ये ऑड्स की तरफ से। तो देखते हैं कि इस ईयर कीथ ली जीत पाते रॉयल रंबल या नहीं। इसके बाद नंबर थ्री पे जो मैंने सुपरस्टार रखा है वो है एज।
एज भी काफ़ी हफ्ते हो गए यहाँ पे डब्ल्यू से गायब है। लास्ट मैच उन्होंने लड़ा था रेंडी ऑर्टन के खिलाफ, वो भी बैकलैश में। उसके बाद वो इंजर्ड हो गए और फिर से काफ़ी हफ्ते क्या काफ़ी महीने हो गए वो गायब है। और यहाँ पे एज के लिए जो स्पेकुलेट है वो वही है कि अब उनका रिटर्न का टाइम हो चुका है। तो इस साल एज हमें फिर से एक बार सरप्राइज एंट्री कर सकते हैं रॉयल रंबल में, और क्या पता इस साल एज हमें जीतते हुए भी दिखे रॉयल रंबल। और यहाँ पर रसलमेनिया में चैलेंज कर सकते हैं ड्रू मैकिंटायर को फॉर डब्ल्यू डब्ल्यू टाइटल, क्योंकि ड्रू मैकिंटायर को भी एक तगड़ा अपोनेंट चाहिए अगर वो रसलमेनिया तक जाते हैं as a W W champion, क्योंकि उन्होंने रॉ रोस्टर में ऑलमोस्ट सबसे लड़ लिया है। तो देखते हैं कि इस ईयर में एज यहाँ पर फिर से एक बार दमदार वापसी करके यहाँ पे जीत पाते हैं कि नहीं यहाँ पे रॉयल रंबल, let's see. इसके बाद हम बात करते हैं नंबर दो के बारे में, जिसको मैंने अपने लिस्ट में नंबर दो पे रखे है, वो है येस मूवमेंट के यहाँ पे मालिक डैनियल ब्रायन। तो डैनियल ब्रायन के बारे में हमें पहली रिपोर्ट्स यही थी मिली है, और यही है कि डैनियल ब्रायन की यही है एक फुल टाइमर की लास्ट यहाँ पे स्पेकुलेट, इसके बाद वो पार्ट टाइम लड़के ही लड़ेंगे। तो क्या डैनियल ब्रायन एक बार as a full as a full timer हमें देखने को मिल सकता है इस ईयर की रॉयल रंबल वो जीते, क्योंकि उन्होंने अपने करियर में आज तक कोई भी रॉयल रंबल नहीं जीता, और उन्होंने इसीलिए इस ईयर में उन्होंने बोला कि मेरे डिटर्मिनेशन है कि इस ईयर में मैं ये रॉयल रंबल जीतूँ और जाऊँ रसलमेनिया में एज अ मेन इवेंटर। और मुझे नहीं लगता डैनियल ब्रायन को लेकर किसी भी तरह के कोई प्लान्स थे डब्ल्यू की अभी तक कि उनको इस स्टोरी लाइन में डाला जाए, या फिर इस स्टोरी लाइन में लग रहा था कुछ हफ्ते पहले कि उनको रोमन रेंस के खिलाफ रॉयल रंबल में एक मैच मिल सकता है, लेकिन जे उसो के साथ उनका एक मैच है, उसके बाद से डब्ल्यू ने उस प्लान के ऊपर पुल्ड ऑफ कर लिया। तो मुझे भी लगता है काफ़ी बढ़िया टाइम होगा अगर इस ईयर हमें यहाँ पे रॉयल रंबल जीतते हुए दिखाई दे डैनियल ब्रायन। और ऑड्स की यहाँ पर देखें तो ऑड्स में भी नंबर वन पे डैनियल ब्रायन। तो let's see कि इस ईयर डैनियल ब्रायन जीत पाते हैं रॉयल रंबल की नहीं। मुझे तो लगता है बढ़िया कंटेंडर है डैनियल ब्रायन इस ईयर रॉयल रंबल जीतने के लिए। और मैंने जो नंबर वन पे रखा है Royalrumble 21 विनर के लिए, वो है the fiend को।
तो the fiend यहाँ पे दो तीन हफ्तों से यहाँ पे रॉ पे भी नहीं आ रहे और स्पेकुलेशन के हिसाब से डब्ल्यू उनको एक न्यू यहाँ पे कैरेक्टर की यहाँ पे बर्न होने के बाद थीम एक न्यू कैरेक्टर में आए, जो कि डेमन हो और या फिर बिल्कुल मॉन्स्टर टाइप कैरेक्टर कुछ दे सकते हो और आके रॉयल रंबल में आके जीत ले या फिर the fiend. Imagine number thirty के ऊपर बिल्डिंग होती है और अंदर से आते the fiend और सबको तहस नहस करते हुए एंड में यहाँ पर रॉयल रंबल जीत जाते the fiend और रसल मेनिया में चैलेंज करते ड्रू मैकिंटायर को फॉर the W W title. कितना पॉपअप्स मिलेगा इस मैच के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू का आप सोच भी नहीं सकते। लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि the fiend के ऊपर टाइटल ठीक तरह से जचता नहीं, क्योंकि लास्ट टाइम उनके ऊपर जब टाइटल थी रोमन रिंग्स ने दो हफ्ते में ही कैप्चर कर ली और उससे पहले गोल्डबर्ग ने फिन की पूरे कैरेक्टर को ही रियून कर लिया था। तो मुझे नहीं लगता, मुझे लगता है कि हाँ फिन के ऊपर भी गोल्ड जचेगा और फिन को जाना चाहिए अब यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू टाइटल के लिए। बहुत टाइम पर हो चुका है फिन के ऊपर भी कुछ बढ़िया सा टाइटल है, पर लॉन्ग टर्म स्टोरी टेलिंग हो फिन के साथ। तो let's see, मैं तो काफ़ी एक्साइटेड हूँ और मुझे पर्सनली लगता है कि the fiend है इस ईयर की number one contender for the Royal Rumble to win और for main event at WrestleMania. और मैं काफ़ी यहाँ पे दिल से चाहता हूँ कि the fiend जीते। तो let's see कि क्या फींड बन पाते हैं हमारे इस ईयर की रॉयल रंबल विनर और नहीं। तो आज की वीडियो यही थी, बहुत स्पेशल, बहुत मेहनत से मैंने वीडियो बनाया। ज़रूर अच्छा लगा तो ज़रूर सब्सक्राइब और लाइक कीजिएगा गाइस। तो मिलते हैं किसी और, और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।